हालो फ्रेंड्स वेलकम टो माई चैनल तो आज हम लोग इस वॉकर का रिव्यू देखने वाले हैं इसे लगबग 4 मंथ हो चुके है तब से हम इसे यूज कर रहे हैं यह रॉकर कम वॉकर है तो इसमें जो सारे फंक्शन से वो में आपको दिखाती हूँ तो यहां पर यह के लिए कुछ खाने के लिए या फिर उसे खेलने के लिए कुछ भी रख सकते हैं तो यह बहुत इजी है निकालना और रखना देन उसके बाद ही यह प्ले करने के लिए और उसके बाद यह यहां पर यह पूश हैंडल है पुश करने के लिए और यह आपको यूज करना है कर सकते या फिर आप इसे रिमूव भी कर सकते हैं मैं आपको यह रिमूव करके दिखाती हूँ यह इस तरह से रिमूव भी होता है तो उसके बाद आते हैं यहां पर तो यह आभी रॉकर इसमें है तो यह ऐसे सीशॉस ऐसे प्ले होता है और अगर आपका बीबी बहुत छोटा है जब भी आपने स्टार्ट किया यूज करना तो आप इस पोजिशन में भी उसे रख सकते हैं क्योंकि वो इसे लेके भी ऐसे घ और वोकर में कनवर्ट करते हैं तो इस तरह से इसे फोल्ड करना है और यहां पर यह लॉक है तो आप इसे यहां पर इसे लॉक कर सकते हैं तो इसे हम इस तरह से लॉक कर सकते हैं और फिर यह इंँभ होता है और उसके बाद इसमें पर है जैसे हम इसके स्टॉप कर सकते हैं अगर आपको इसे मूव नहीं करना है एक जगे पर stop करना है तो इस्टापर के मदद से आप इसे ऐसा स्टाप भी कर सकते हैं ताकि यह ज़्यादा मुव नहीं होगा और बेवी एक जगे पर खड़ रहे सकता है देन इसके बाद इसके हैट कम ज्यादा भी आप कर सकते हैं यहाँ पर लॉग दिया है जिससे आप इ अच्छा है मतलब इदनी प्राइज में यह बहुत ही अच्छा है तो हम लोग इसे अभी फॉर मंथ से यूज़ कर रहे है तो बेबी को कुछ भी प्रॉब्लेम नहीं हुआ है इससे और मैं आपको एक सजेस्ट करना चाहूंगी अब लेते समय इसका जो कलर है सीट का वह अगर आपको यह वोकर अच्छा लगा है तो आप पॉचस करना चाहते हैं इसे तो इसका लिंग में आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी वह से आप पॉचस कर सकते हैं थैंक्यू